बच्चों क्वेश्चन करे थे लास्ट लेक्चर में, आज के लेक्चर में RADIUS OF GYRATION एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। बोर्ड के हिसाब से ज्यादा इतना नहीं पूछा जाएगा, लेकिन हाँ अगर आप जेईई मेंस या एडवांस के लिए या NEET के लिए भी सोच रहे हो तो इसमें से सवाल पूछे जा सकते हैं। ज्यादातर सवाल नहीं पूछे जाते, कई बार कंसेप्ट में यूज होता है। और बोर्ड में कहाँ कंसेप्ट में यूज होगा, यानी कि मैं स्कूल एग्जाम के बच्चों आप लोगों की बात कर रहा हूं, तो ये आपका इस्तेमाल होगा जब आप लोटनी गति यानी कि rolling motion on inclined plane यानी कि आनत तल पे पढ़ोगे जब, तब वहां पे इस्तेमाल हो जाएगा। तो इसलिए सीख लेते हैं ना, आसान रहेगा। अभी से सीखते हुए चलोगे तो कहीं भी कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। और वैसे दिक्कत आए तो मैं हूं ना यहाँ पर। चलो बच्चों, मैं हूं सिद्धार्थ हरितश और आप देख रहे हो vyutpatti चैनल। तो आज के लिए क्या अपना टॉपिक ऑफ डिस्कशन है, RADIUS OF GYRATION, जिसे हम कहते हैं घूर्णन त्रिज्या या परिभ्रमण त्रिज्या, जैसा कि आपको आपकी टेक्स्ट बुक में देखने को मिलता होगा। क्या है ये, कोई नई त्रिज्या आ गई है या कुछ और है? देखो ऐसा है, जैसे ये कोई बॉडी है, इसका moment of inertia मुझे पता है। अब मैं क्या करता हूं, इस बॉडी का पूरा मास यदि मैं किसी एक बिंदु पर केंद्रित मान लूं तो घूर्णन अक्ष से वह दूरी जहां पर हम किसी पिंड का पूरा द्रव्यमान केंद्रित मान लेते हैं तथा उस अक्ष के परितः उस केंद्रित द्रव्यमान का जड़त्व आघूर्ण वही है जो समान वितरण पे है, तो ऐसी दूरी को हम क्या कहते हैं, घूर्णन त्रिज्या कहते हैं। कुछ समझ में आया? एक्सप्लेन करता हूं, सब समझ में आएगा, फिर डेफिनेशन देखेंगे। तो पहले एक्सप्लेन कर रहा हूं मैं। तो बेटा देखो घूर्णन त्रिज्या में क्या पढ़ते हैं। मान लेते हैं कि ये कोई बॉडी है, इसका द्रव्यमान m है, इसका moment of inertia I है, इस A, A प्राइम एक्सिस के परितः, अक्ष के परितः, एक्स एक्सिस के अबाउट। तो बेटा इसका moment of inertia अगर I है तो मैं कहता हूं कि इस पूरे द्रव्यमान को मैं किसी एक बिंदु पे केंद्रित मान ले रहा हूं। किसी एक बिंदु पर केंद्रित मान लिया तो उस केंद्रित द्रव्यमान की अक्ष से वह दूरी जहां पर इस केंद्रित द्रव्यमान का जड़त्व आघूर्ण वही है जो वास्तविक पिंड का है, वो आपका कहलाएगी, यह दूरी कहलाएगी RADIUS OF GYRATION या फिर घूर्णन त्रिज्या। समझे, है ना आसान चीज, घूर्णन त्रिज्या कहलाएगी। तो आपकी घूर्णन त्रिज्या की देखो एम के स्क्वायर, भाई इस केंद्रित द्रव्यमान का इस अक्ष के परितः क्या हो गया, आई ए ए प्राइम, यही हुआ। और बॉडी का जो इस अक्ष के परितः जो है जड़त्व आघूर्ण वो कितना है, आई है। और ये दोनों कैसे हैं, बराबर हैं, तो एम के स्क्वायर बराबर क्या हो गया, आई, तो के बराबर क्या हो गया, square root of I by M.
भाई है क्या ये चीज, इसकी यूनिट क्या होगी? यूनिट मीटर ही होगी, डायमेंशन लंबाई की ही होगी, लेंथ की ही होगी। तो ये बात हमें समझ में आई। अब परिभाषा देख लेते हैं, इसे नोट बाद में करना आप लोग, पहले डेफिनेशन देख लेते हैं। डेफिनेशन क्या कहती है? घूर्णन त्रिज्या घूर्णन अक्ष से वह दूरी होती है जहां पर पिंड का संपूर्ण द्रव्यमान केंद्रित मान लेने पर जड़त्व आघूर्ण का वही मान प्राप्त होगा। वही समझाया, जड़त्व आघूर्ण का वही मान प्राप्त होगा जो पिंड के वास्तविक द्रव्यमान वितरण पे होता है। ठीक है, सिंपल था ना। अब देखो दो चार हम क्या कर लेते हैं, क्वेश्चन कर लेते हैं तो हमें प्रैक्टिस हो जाएगी। फिर इसकी क्या प्रॉपर्टीज हैं, क्या किस चीज पे डिपेंड करता है, किस चीज पे नहीं डिपेंड करता है, ये भी जानना है ना। तो पहले इसके हम बच्चों कर लेते हैं क्या चीज, इसकी हम क्वेश्चन कर लेते हैं। तो अगर आपके पास एक रिंग है, रिंग तो जानते हो ना, रिंग, रिंग का moment of inertia हमें पता है, उसके केंद्र से पास होने वाली अक्ष के परितः जो होता है I is equal to आता है एम आर स्क्वायर। तो इसकी अगर द्रव्यमान एम है तो इसकी भैया घूर्णन त्रिज्या क्या होगी? तो देखो सूत्र देखो, आई की मान रखो एम आर स्क्वायर, द्रव्यमान ये के आ गया, घूर्णन त्रिज्या आर ही हो गई। ठीक, अगर आर त्रिज्या का आपका ये है तो घूर्णन त्रिज्या कितनी होगी, आर हो गई। डिस्क की बात करते हैं, थोड़ा सा रब कर देता हूं, इसे नोट कर लो या स्क्रीनशॉट ले लो, फिर उसके बाद आगे की बात करते हैं बच्चों। तो बच्चों अब देखते हैं डिस्क यानी कि चकती। चकती का जो इसके केंद्र से गुजर रही अक्ष के परितः moment of inertia आता है, वो आता है I is equal to one by two M R square, ये आता है। तो अब बेटा इसकी RADIUS OF GYRATION क्या होगी, सूत्र क्या पढ़ा था हमने घूर्णन त्रिज्या का, K is equal to square root of I by capital M। I का मान रख दो एक बटे दो एम आर स्क्वायर बटे एम, एम ने एम को मारा R by root two, answer हमने पा लिया। अब आपके पास भाई भाई जो सॉलिड सिलेंडर की है वही डिस्क की है, moment of inertia तो दोनों का सेम है, वही आ जाएगा। बचे क्या आपके पास भाई, बचे बेटा हमारे पास खोखला गोला। तो खोखला गोला जो है इसकी RADIUS OF GYRATION जो है वो क्या होगी, खोखला गोला। तो खोखले गोले की देखो सूत्र क्या है आपका, सूत्र पे चलना है अभी तो, केवल ये होता है आपका RADIUS OF GYRATION का जो है सूत्र K is equal to I divided by M। I कितना होता है खोखले गोले का, दो बटे तीन एम आर स्क्वायर बटे कैपिटल एम, ये हो गया आपका square root of two by three R, radius of gyration ये आ गई।
ठीक है ना, कोई दिक्कत है ना, आसान। इसके बाद ठोस गोला होता तब क्या कहते हैं हम लोग, तो बेटा ठोस गोले के लिए देखो, ठोस गोले का पहले बस सोचो MOMENT OF INERTIA क्या होता है ठोस गोले का बच्चे, ये होता है two by five M R square. क्या करना है, द्रव्यमान से भाग देना है और वर्गमूल ले लेना है। तो ये हो गया आपका कितना हो गया बेटा, square root of two by five R, RADIUS OF GYRATION आ गई। सबकी बता दी मैंने, ठीक है। अब देखो क्या क्या प्रॉपर्टीज है RADIUS OF GYRATION की। उससे पहले बोर्ड पर जितना लिखा है या तो इसका फोटो निकाल लो, स्क्रीनशॉट ले लो, या फिर इसे नोट कर लो, ज्यादा अच्छा रहेगा नोट कर लो, और अगर लेक्चर में कंटिन्यू रहना है तो स्क्रीनशॉट ले लो। ठीक, मैं हट जा रहा हूं, जल्दी से ले लो आप लोग। तो बच्चों सबसे पहले देखते हैं एक प्रॉपर्टी कि मान लेते हैं कि आपके पास एक कोई बॉडी है, ठीक, ये कोई भी बॉडी है कुछ इस तरीके से बच्चे, और ये आपकी उसकी जे एक्सिस है, हम मान सकते हैं ये बॉडी कई सारे छोटे-छोटे कणों से मिलके बनी है तथा पहले कण की अक्ष घूर्णन अक्ष से लंबवत दूरी जो है वो आर वन है। इसी तरीके से दूसरे कण की जिसका द्रव्यमान एम टू है और घूर्णन अक्ष से जो दूरी है वो आर टू है, आईथ पार्टिकल जो है इसका जो है जो दूरी है आर आई तथा द्रव्यमान एम आई है। हमसे निकालना क्या है बेटा, हमें MOMENT OF INERTIA का इस्तेमाल करके घूर्णन त्रिज्या की हमें बात करनी है। तो घूर्णन त्रिज्या क्या कहती है, घूर्णन त्रिज्या की बात होती है k is equal to square root of I by M. यही बात होती है। आई की वैल्यू क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे M one R one square plus M two R two का वर्ग, एम थ्री आर थ्री का वर्ग। अब यहाँ पे ऐसे ऐसे ले गए और ये आ गया एम एन आर एन का वर्ग, आई बराबर इतना आ गया। या फिर ऐसे भी लिखा जा सकता है summation M I R I square और I is one to N, यहाँ से यहाँ तक जा रहा है। इसका मान ये समीकरण एक, ये समीकरण दो कह दे रहा हूं, ये समीकरण एक कह दे रहा हूं, इसमें रख दो तो क्या हो जाएगा, के बराबर M M one R one square plus M two R two square plus M three R three square M N R N square बटे कैपिटल एम और इसका वर्गमूल। अब यदि आपका मान लो सभी कणों का द्रव्यमान समान है, मान लेते, मानने में क्या जाता है, मान सकते हैं ना, जल्दी से बोलो, मान सकते हैं ना। तो बेटा एम वन बराबर क्या ले लेते हैं, एम वन बराबर M two, M three, M four, M N बराबर एम, सबका मान रख दो। क्या मिलने वाला है, बहुत कुछ मिलने वाला है, मिलेंगे पेड़े, ठीक है। M one, M two, M three, M सब कॉमन आ जाएगा, बाहर आ जाएगा ये, ठीक। नीचे क्या हो जाएगा आपका, ये हो गया R one, R two, R three, का वर्ग, इधर आर थ्री का वर्ग, आर एन का वर्ग, यहाँ तक की बात हो गई। अब देखो भाई कुल द्रव्यमान क्या होगा, M one plus M two plus M three plus सारा द्रव्यमान यही तो होगा, सभी गणों का योग, सभी गणों के द्रव्यमान का योग तो ही आपका कुल द्रव्यमान होगा। अब अगर हर एक का द्रव्यमान m है, स्मॉल m है, तो टोटल द्रव्यमान यानी कि कुल द्रव्यमान कितना हो जाएगा, n गुणा m, सिंपल। तो ये n इंटू एम जो हो जाएगा, ये माफ कीजिएगा अंदर ही रहेगा, ये बाहर आता तो स्क्वायर रूट ऑफ m हो जाता और नीचे आ जाएगा m इंटू एन। ये देखो गया, स्मॉल एन क्या है, कुल कण जितने भी हैं। तो आपकी यहाँ पर बच्चों RADIUS OF GYRATION यानी कि घूर्णन त्रिज्या की बात करूं कितनी बन गई, ये हो गया सूत्र। ज्यादातर किताबों में देखने को मिल जाता है आर वन का स्क्वायर आर टू, आप लोग रट लेते हो, रटना नहीं है, समझना है भाई, स्मॉल एन, सिंपल था ना। चलो, और अगर इक्वल नहीं है द्रव्यमान तब कौन सा सूत्र इस्तेमाल करेंगे, ये वाला। जब द्रव्यमान समान नहीं है तब हम इस वाले सूत्र का इस्तेमाल करेंगे, जब द्रव्यमान समान है शॉर्टकट में ये भी लगा सकते हो। ठीक, घूर्णन त्रिज्या की बात पता चल गई। प्रॉपर्टीज देखनी है इसकी, किस चीज पे डिपेंड करती है, किस चीज पे डिपेंड नहीं करती है, तो इसे भी देख लेते हैं, इसे नोट कर लो फटाफट से, इसे देखते हैं प्रॉपर्टीज को। तो बच्चों घूर्णन त्रिज्या निर्भर करती है घूर्णन अक्ष पर। कोई वस्तु किस अक्ष के परितः घूम रही है उस हिसाब से चेंज होता जाएगा, क्योंकि हर एक वस्तु का जो moment of inertia है वो जो जड़त्व आघूर्ण है भिन्न भिन्न अक्षों के लिए भिन्न भिन्न होता है। व्यास के परितः रिंग का मैं या वलय का आपको कहूं कि जड़त्व आघूर्ण एक बटे दो एम आर स्क्वायर होता है, और उसके तल के लंबवत और सेंटर से पास होने वाली या केंद्र से गुजरने वाली अक्ष के परितः जड़त्व आघूर्ण एम आर स्क्वायर होता है। तो इसी तरीके से RADIUS OF GYRATION भी यानी कि आपकी घूर्णन त्रिज्या भी परिवर्तित हो जाएगी। ठीक है, अब अगली बात, वस्तु के द्रव्यमान वितरण पे ज्यादा द्रव्यमान बाहर होगा तो ज्यादा moment of inertia होगा, और ज्यादा moment of inertia होगा कुल मिला के आपका ज्यादा ही RADIUS OF GYRATION यानी कि घूर्णन त्रिज्या हो जाती है। किस बात पे निर्भर नहीं करती, बात क्या उनसी वस्तु के द्रव्यमान पे निर्भर नहीं करती कि वस्तु का द्रव्यमान, यानी कि आप बड़ी डिस्क ले लो या छोटी डिस्क ले लो, दोनों की बड़ी, माफ कीजिएगा यहाँ पे दोनों डिस्क हैं, त्रिज्या समान है, थोड़ा सा एग्जाम्पल में मॉडिफिकेशन है आपकी, एक दोनों त्रिज्या समान है पर डेंसिटी ज्यादा है। एक आपने सोने की डिस्क बनाई, एक आपने एल्युमिनियम की डिस्क बनाई, दोनों की त्रिज्या बराबर रखी, आकृति बराबर रखी, लेकिन सोने का घनत्व तो बहुत ज्यादा होता है, तो सोने वाली जो आपकी डिस्क है या चकती है उसकी RADIUS OF GYRATION और एल्युमिनियम वाली जो आपकी डिस्क या चकती है उसकी RADIUS OF GYRATION बराबर होगी, समान होगी, कोई अंतर नहीं होगा। ठीक, तो RADIUS OF GYRATION आपकी किस चीज पे डिपेंड नहीं करती बच्चों? जड़त्व आघूर्ण भिन्न भिन्न हो सकते हैं, ये याद रखना, जड़त्व आघूर्ण बच्चों भिन्न भिन्न हो सकते हैं, लेकिन RADIUS OF GYRATION सेम रहेगी यहाँ पर। अब सममित विभाजन के लिए घूर्णन त्रिज्या अपरिवर्तित रहती है। सममित विभाजन से मतलब क्या है? मतलब मैं अगर कोई सिमेट्रिकली पोर्शन कट करके निकाल दूँ, ठीक, तो RADIUS OF GYRATION पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सममित विभाजन के लिए RADIUS OF GYRATION यानी घूर्णन त्रिज्या सेम रहती है। कैसे, जरा ध्यान से समझते हैं। तो बच्चों सममित विभाजन से मतलब देखो, मान लो ये आपकी एक कंप्लीट डिस्क है, इसके लिए जो RADIUS OF GYRATION है, अब मैंने डिस्क में से एक चौथाई भाग निकाल दिया, इतना भाग निकाल दिया, तो इसके लिए जो RADIUS OF GYRATION है दोनों के लिए बराबर रहेगी, कोई अंतर नहीं आने वाला है। ठीक, तो सममित विभाजन के लिए आपके लिए जो RADIUS OF GYRATION है वो कैसी रहती है? समान रहती है, उसमें परिवर्तन नहीं होता, यानी कि अपरिवर्तित रहती है घूर्णन त्रिज्या। अब असममित विभाजन क्या हो सकता है? मैंने इतना सा टुकड़ा काट लिया, तो ये कैसा विभाजन है? असममित विभाजन है। तो यहाँ पे घूर्णन त्रिज्या आपकी परिवर्तित हो जाएगी। कितने से परिवर्तित होगी? तो ये आपकी घूर्णन त्रिज्या जो नई बनेगी ये हो जाएगी square root of I minus delta I, जितने का इसका गया बटे पूरे द्रव्यमान से इस छोटे से सेक्शन जो हमने निकाल लिया है इसका द्रव्यमान घटा दो, ये आपकी हो जाएगी असममित विभाजन के लिए। और क्या है, अब ध्यान से देखते हैं और चीजों को भी। बेटा सममित योग के लिए भी घूर्णन त्रिज्या जो है अपरिवर्तित रहती है। सममित योग यानी कि एक डिस्क है, ठीक है, इसके ऊपर आपने सेम डिस्क और रख दी, तो भाई moment of inertia two I हो जाना है, लेकिन द्रव्यमान भी टू एम हो जाना है। तो क्या आपकी RADIUS OF GYRATION में परिवर्तन आया? नहीं, ये तो वही रही, square root of I by M. तो आपकी सममित योग के लिए भी जो है वो सिमेट्रिकली एडिशन हो रहा हो, सिमेट्रिकली प्लेस्ड हुई हो, तो आपकी जो RADIUS OF GYRATION है, घूर्णन त्रिज्या है, उसमें बच्चों कोई परिवर्तन नहीं आना। लेकिन हाँ, अब यहाँ पे एसिमेट्रिकल एडिशन यानी कि हम कहें असममित योग के लिए परिवर्तित हो, वो कैसे करेंगे देखते हैं। सिंपल से इसे हटा देता हूं मैं स्लाइड को। तो देखो क्या करा, यहाँ पर एक डिस्क है और इसके ऊपर मैंने एक बॉल ऐसे बाँध दी है, तो बॉल का द्रव्यमान स्मॉल एम है और डिस्क का moment of inertia capital I है, और इसकी जो वो है डिस्क की जो आपको मैं कहूँ इसका द्रव्यमान है वो कैपिटल एम है, और ये अक्ष से दूरी बॉल की आर है। तो इस केस में radius of gyration total moment of inertia system का दैट इज आई प्लस ये एम आर स्क्वायर हो गया।
बटे कुल द्रव्यमान capital M plus small M हो गया। तो यहाँ पर चेंज हो गई बातें, तो यहाँ पर सेम नहीं रही घूर्णन त्रिज्या, तो घूर्णन त्रिज्या परिवर्तित हो जाती है। तो ये बात भी हम देख लेते हैं बच्चों कि आपके असममित योग के लिए घूर्णन त्रिज्या परिवर्तित हो जाती है। ठीक, सिंपल जैसा यहाँ पे देखने को मिल रहा है। बच्चों अब बहुत इंपॉर्टेंट टाइम है, अब एकदम महत्वपूर्ण काम के लिए अपने लोग तैयार हैं, क्योंकि हमने सारी थ्योरी पढ़ ली, सारे डेरिवेशन देख लिए, सवाल करेंगे। अब प्रैक्टिस जितनी ज्यादा होगी उतना ज्यादा दिमाग में छप जानी है चीजें। तो पहला सवाल क्या है, स्क्रीन पे देखने को मिल रहा होगा कि भी चार गोले रखे हैं, एक वर्ग, एक वर्ग पे रखे हैं जिसकी भुजा बी है तथा गोले का व्यास जो दे रखा है 2a। अब यहाँ पे जब भी कहा जाए गोला तो आप ठोस गोला माने, जब तक कि कहा ना जाए खोखले गोले की बात हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ठोस गोले दे रखे हैं, चार कोने पे रखे हुए हैं। अब भुजा बी है, पूछ लिया निकाय का भुजा बीसी के परितः आप जड़त्व आघूर्ण बताएँ। तो कैसे करेंगे, सबसे पहले खुद से ट्राई करो, फिर मैं कराता हूं। तो देखो स्क्रीन पॉज करके ट्राई करें आप लोग। देखो बच्चों कैसे करना है सवाल। सबसे पहले ये हम लोग एक वर्ग देख लेते हैं। यहां पर आपका एक वर्ग है, इस वर्ग के चारों कोनों पर 2a व्यास है तो ए त्रिज्या हो गई, और ए त्रिज्या के ठोस गोले रखे हैं। ये त्रिज्या ए हो गई, ये त्रिज्या ए हो गई, ये त्रिज्या ए हो गई, ये त्रिज्या ए हो गई। इस पे क्या रखे हैं, ठोस गोले रखे हैं। हमसे पूछा गया है कि इस निकाय का भुजा ए बी सी, देखो ए बी सी डी, भुजा बी सी के परितः जो है आपका कितना होगा इसका moment of inertia, ये ज्ञात करना है। कैसे देखेंगे, सबसे पहले देखो भुजा बीसी के परितः देखना है, तो ये तो इसके ही अपने अक्ष के ऊपर घूम रहा है, ये भी अपने अक्ष के ऊपर घूम रहा है, लेकिन ये अपने अक्ष के ऊपर नहीं घूमेगा। तो यहाँ पर हमें सेंट जो आपकी पैरेलल एक्सिस थ्योरम है वो लगानी पड़ेगी, ठीक। तो पहले देखो पहले गोले के लिए जो है दूसरे गोले का जो भी आए, तीसरे गोले का बीसी के लिए और चौथे गोले का बीसी के लिए moment of inertia हमें देखना पड़ेगा। पहले गोले का बीसी के लिए moment of inertia, दूसरे गोले का बीसी के लिए moment of inertia देखना पड़ेगा ना। अब देखो पहला गोला जो है वो तो अपने केंद्र से पास हो रही गुजर रही अक्ष के परितः ही घूम रहा है, तो भाई पहले गोले का moment of inertia जो I one B C लिख रहा हूं वो तो two by five M A square हो जाएगा। यही चीज दूसरे गोले के लिए भी वैध है, two by five M A square दूसरे गोले के लिए भी है। तीसरे गोले की बात करते हैं, यहाँ पे थोड़ी चीजें चेंज है। तीसरे गोले को ध्यान से देखना बेटा, ये इसकी खुद के केंद्र से गुजरने वाली अक्ष है, लेकिन हमें देखना है बीसी जो कि दूर है बी। तो यहाँ पर हमें इस अक्ष के परितः देखना है ना, तो यहाँ पर हम कौन सी प्रमेय लगाएँगे, समांतर अक्षों की प्रमेय, उससे देखेंगे। तो भाई इस अक्ष के परितः कितना होता है इसका, समांतर अक्ष की प्रमेय क्या कहती है, किसी भी अक्ष के परितः अगर हमें किसी भी निकाय का निकालना है तो उसके सेंटर ऑफ मास से पास होने वाली एक्सिस के अबाउट moment of inertia और दोनों अक्षों के बीच की दूरी का वर्ग तथा द्रव्यमान के गुणनफल के योग के बराबर होता है। तो यही बात यहाँ पर हमने लिख दी है। तो भाई इस गोले का क्या हो जाएगा, सेंटर ऑफ मास से गुजरने वाली अक्ष के परितः moment of inertia two M by two by five M A square तथा द्रव्यमान एम है और दोनों अक्षों के बीच की जो दूरी है वो बी है। ये हो गया। इसी तरीके से चौथा जो गोला है उसका भी होगा two by five M A square plus M B square. इन सभी को ऐड कर देंगे तो हमें निकाय का कुल जड़त्व आघूर्ण मिल जाएगा बी सी अक्ष के परितः ही। तो I two B C, I three B C, I four B C, ठीक है, ये हो गया। तो आपका आ गया, देखिए इसमें सब में two by five M A square तो कॉमन ही है, तो ये हो जाएगा eight by five M A square और यहां आ जाएगा प्लस टू एम बी स्क्वायर, कुल जड़त्व आघूर्ण आ गया ये। ठीक, इसे फटाफट से नोट कर लो बच्चों, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। तो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बहुत बढ़िया सा सवाल है। सवाल कह रहा है कि एक कैपिटल एम द्रव्यमान तथा टू ए व्यास, अगर व्यास टू ए बेटा तो इसकी त्रिज्या तो कितनी हो गई, ए हो गई, इतना याद रखो। अब क्या कह रहा है आगे कि भुजा चार गोले हैं, गोले कौन से लेने हैं, सॉलिड या खोखले बताइए। तो बी भुजा है भाई, और साथ ही साथ क्या कह रहा है कि अक्ष बी बी प्राइम तथा अक्ष ए ए प्राइम के परितः इसका हमें निकालना है जड़त्व आघूर्ण। तो देखो भाई कैसे करना है ये, तो मैं इस इमेज को हटा देता हूं, ध्यान से देखिएगा भाई। ये दे रखा है सभी गोले का द्रव्यमान m है, और जब कुछ नहीं दे रखा तो ठोस गोला मानना है, कहे खोखला गोला मानने के लिए तभी मानना बच्चों, वरना तो हमें क्या मानना है बेटा, हमें मानना है यहाँ पर ये ठोस गोला सॉलिड स्फीयर। अब सॉलिड स्फीयर का moment of inertia बताओ क्या होता है, सोचो दिमाग पे जोर डालो, यहाँ पे सोचो ऐसे करके, हाँ two by five M R square, तो ये होता है बेटा। तो अब हमें देखना है कि भाई बी बी डैश एक्सिस के अबाउट क्या होगा इस सिस्टम का moment of inertia. देखो ऐसा है कि हम देख लेते हैं इसका टॉप व्यू, तो ये कुछ इस तरीके से बनना है, ये चार गोले आपके इस तरीके से आ गए, यहीं से है, देखो ऐसे मैंने इसको जोड़ लिया है एक फिगर बचाने के लिए, ठीक। और ये एक्सिस आपकी सेंटर से पास हो रही है, तो मुझे इस एक्सिस के अबाउट क्या होता है moment of inertia two by five M R square एक गोले का, तो इसके समांतर ऐसे गुजर रही अक्ष के परितः क्या हो जाएगा, समांतर अक्षों की प्रमेय लग जाएगी। ये दूरी कितनी है, बी, ये आपकी दो मतलब डायगोनल के बीच की आधी दूरी है ना, तो ये कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगी बेटा बी रूट टू बटे दो बी बाई रूट टू। बस एक गोले के लिए जो होगा वो बाकी चारों गोलों के लिए होगा, और हमें इन सबका जोड़ देना है तो चार गुना कर लेंगे। इसी चीज का इस्तेमाल कर लेते हैं। तो पहले गोले का जो moment of inertia आएगा टू बाई फाइव, इसको और अच्छे से लिख देता हूं मैं, two by five M A square, माफ करना बच्चों ये थोड़ा सा गलती से लिख गया, two by five M A square, सही है ना। अब प्लस दोनों अक्षों के, दोनों अक्षों के बीच की दूरी का वर्ग, वो कितना हो गया, बी स्क्वायर बाई टू, गुणा, गुणा क्या करना है और ध्यान से देखो, द्रव्यमान, द्रव्यमान कितना है एम। अब ऐसे ही क्या करना है भाई, आई वन बराबर आई टू बराबर आई थ्री बराबर आई फोर है, बराबर आई है, तो आई नेट जो होगा चारे गोलों का भाई इस एक्सिस, एक्सिस जो है बी बी प्राइम या अक्ष कहूं बी बी प्राइम के परितः समान ही होना है, तो चार गुणा हो जाना है, तो चार आई हो गया, चार आई की value two by five M A square M B square by two, ठीक, और ये हो गया आपका आठ बटे पांच M A square M B square two M B square, ठीक है ना, आसान है, फटाफट से इसे नोट कर लो बच्चों। जो नेक्स्ट पार्ट है इस क्वेश्चन का वो क्या है कि भैया ए ए प्राइम एक्सिस के अबाउट निकालना है। निकाल सकते हो खुद से, ट्राई करके देखो यार एक बार, और फिर मुझे बताओ कि क्या आंसर आता है। बहुत आसान है, कोई डिफिकल्टी नहीं है। अब देखो ट्राई कर लिया है तो देखो सोल्यूशन क्या है इसका। सबसे पहले ये तो अपने केंद्र से गुजरने वाली अक्ष से ही रोटेट करेंगे, इसका तो वही जड़त्व आघूर्ण हो गया, ये तो वाना वही छमक छल्लो वाला सीन हो गया था बेटा। खैर तो यहां पर ये तो अपनी अक्ष जो इसके केंद्र से गुजर रही है ना, उसी अक्ष के परितः ये घूमेगा, ये भी उसी अक्ष के परितः घूमेगा। अब ये दोनों अपने अक्ष के परितः नहीं घूमेंगे तो इनका जड़त्व आघूर्ण इस अक्ष के परितः अलग होगा। कैसे? हम क्या करेंगे, वही समांतर अक्षों की प्रमेय का इस्तेमाल करेंगे। भाई इसकी खुद की अक्ष के परितः जो अगर जड़त्व आघूर्ण की बात करूं तो two by five M A square होगा। तो इस अक्ष के परितः हमें देखने के लिए समांतर अक्षों की प्रमेय का प्रयोग करना है। भाई ये दूरी कितनी है, बी बाई रूट टू है। तो पहले हम क्या करते हैं, हम नाम दे देते हैं एक दो तीन चार। तो पहले जो है पहली गोले का ए ए प्राइम एक्सिस के अबाउट moment of inertia लिखना है। और ये याद रखो बेटा कि ये जो moment of inertia लिख रहे हो ये एक्सिस इसी के केंद्र से गुजर रही है, तो सेंटर ऑफ मास वाला ही लिखना होगा, जो कि हो गया two by five M A square.
फिर तीसरे गोले का भी अगर मैं लिखूं तो यही हो जाना है two by five M A square. बात करते हैं चौथे गोले की या दूसरे गोले की कर लो। तो यहाँ पे तुम्हें इस्तेमाल बच्चों करना पड़ेगा आईसीएम, और यहाँ पर समांतर अक्षों की प्रमेय क्या कहती है भाई, गोले का द्रव्यमान और अक्षों के बीच की जो दूरी है उसका वर्ग। आईसीएम वही two by five M A square plus M B square by two, और जो दूसरे का होगा वही तो चौथे का होना है। तो अब कुल अगर मैं बात करूं जड़त्व आघूर्ण की तो आई नेट बराबर आ गया I one plus I two plus I three plus I four, और आई वन सब में क्या कॉमन है two by five M A square, तो यहां तो eight by five M A square लिख सकते हो, और इन दोनों का M B square by two M B square by two जोड़ के एम बी स्क्वायर लिख सकते हो। कुल जड़त्व आघूर्ण यहां पर प्राप्त हो जाता है। एक अच्छा क्वेश्चन था। अब देखें खंडित वस्तुओं का कैसे जड़त्व आघूर्ण निकालते हैं, जानना ये भी जरूरी है, उसको जानेंगे। तो इसे पहले नोट कर लो, फिर खंडित वस्तुओं के बारे में बातचीत है। बच्चों बहुत महत्वपूर्ण खंडित वस्तुओं का किस तरीके से हम निकालेंगे आपका जड़त्व आघूर्ण, ये देखते हैं। एक बड़ा ही सा सवाल है कि आपको क्या दे रखा है बच्चों, यहाँ पे दे रखा है नाइन एम द्रव्यमान की, नाइन एम द्रव्यमान है, याद रखना नाइन एम द्रव्यमान है, नाइन एम द्रव्यमान व आर त्रिज्या की एक समरूप पतली चकती है, यानी कि डिस्क है। अब इससे चित्र अनुसार, जैसे चित्र आपको दिख रहा होगा, मैं बना भी दूंगा अगर आपको ब्लर लग रहा है, इमेज क्वालिटी अगर अच्छी नहीं लग रही तो। देखो चकती काट दी गई, एक डिस्क और निकाल दी, आर बाई थ्री रेडियस की एक डिस्क थी, उसमें से डिस्क और निकाल ली गई। अब इस तल के लंबवत ओ से गुजरने वाली, यानी केंद्र से गुजरने वाली, और तल के कैसे है, लंबवत है, तो उस अक्ष के परितः क्या होगा जड़त्व आघूर्ण, ये पूछ लिया। तो इस क्वेश्चन को कैसे करना है ये देखते हैं। तो बच्चों कुछ इस तरीके का ही आपको डायग्राम दिया हुआ था। अब ये आर जो है मैंने यहाँ पर आर ले लिया है और ए दे नहीं, क्वेश्चन में भी आ रही था, चलो कोई दिक्कत नहीं है। तो अब सबसे पहले देखो, सॉरी, तो सबसे पहले देखो बच्चों कि आपका ये जो त्रिज्या का गोला काटा है ना, इसका द्रव्यमान कितना है। मैंने मान लिया स्मॉल एम द्रव्यमान निकल गया, इसमें से कितना निकल गया, ये जो कटा है इसका कटे हुए भाग का द्रव्यमान कितना ले लिया, स्मॉल एम ले लिया, ठीक। अब ये स्मॉल एम जो द्रव्यमान है इसका मान कितना होगा, तो देखो एकांक क्षेत्रफल पे कितना द्रव्यमान होगा भाई, पूरा क्षेत्रफल पर अगर आपका एम द्रव्यमान है तो एकांक क्षेत्रफल पे कितना हो जाएगा, एम बटे पाई आर स्क्वायर, यही द्रव्यमान हो गया। अब इसी की अगर इसके क्षेत्रफल से गुणा कर दूं तो मुझे ये एम द्रव्यमान मिल जाना है, बहुत आसान चीज है ये। तो ये हो गया M R square by थ्री का वर्ग, और एम आपका टोटल कितना है? नाइन एम है। क्या करा? बहुत आसान है। मैंने क्या करा? एकांक क्षेत्रफल पे निकाल लिया कितना द्रव्यमान है, तो कुल द्रव्यमान बटे कुल क्षेत्रफल। तो इस आर बाई थ्री जो त्रिज्या का चकती है, इसका जो क्षेत्रफल है, इस पे कितना द्रव्यमान रहा होगा, इसकी बात कर ली। और इसकी बात करी तो मेरे को ये मिल गया। कितना मिला है? पाई ने पाई को मारा भाई, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर गया और ये आ गया कैपिटल एम। तो स्मॉल एम बराबर कैपिटल एम। टोटल मास कितना है इसका, ये याद रखना नाइन एम है, और इससे कितना निकल गया? स्मॉल एम। अब इस कैपिटल जो एम मास का इस अक्ष के परितः कितना होना है आपका MEMENT OF INERTIA, वो देख लेते हैं। तो चकती का खुद के सेंटर ऑफ मास से गुजरने वाली एक्सिस के अबाउट MOMENT OF INERTIA कितना होता है? One by two M R square. और ये दूरी कितनी है? टू आर बाई थ्री, तो प्लस एम बाई, अब रेडियस कितनी थी? ये रेडियस थी आर बाई थ्री, तो आर स्क्वायर बाई नाइन हो जाएगा। इस चकती की बात कर रहा हूं मैं, इस सेक्शन, इसका मैं कहते रहा हूं बेटा MOMENT OF INERTIA इस एक्सिस के अबाउट है आई वन, तो ये आई वन की वैल्यू की बात कर रहा हूं, तो वन बाई टू रेडियस का स्क्वायर यानी कि रेडियस का वर्ग, और यहां पर कितना हो जाना है एम, दोनों अक्षों के बीच की दूरी टू आर बाई थ्री उसका वर्ग, ये हो जाना है देखो M R square by eighteen, और ये हो जाना है four M R square by कितना हो गया बेटा ये नाइन। अब इधर क्या करो, इधर देखो इसको अगर ऐड कर लोगे तो हो जाएगा एम आर स्क्वायर तो कॉमन ले लो, और ये हो जाना है देखो चार दूनी आठ, नौ दूनी अट्ठारह और एक M R square by two हो जाना है आई वन की वैल्यू। अब अब हम बात करते हैं बेटा पूरे डिस्क का MOMENT OF INERTIA हमें पता है, अब हमें इस सिस्टम का निकालना है, तो इस पूरे सिस्टम का मैंने मान लिया आई टू है, तो मैं क्या लिखूंगा कि जो आई वन है जो कटे हुए की वजह से है प्लस आई टू, भाई पूरी कंप्लीट डिस्क जो है बनी होगी एक तो इस वाले सेक्शन से और इस जो टुकड़ा बाहर निकल गया इसका MOMENT OF INERTIA I one और इस कटे हुए का MOMENT OF INERTIA I two, इन दोनों को जोड़ दो तो कंप्लीट डिस्क का मिलता होगा। यही तो बात है ना, अरे समझ में आता है ना बच्चों। तो ये चीज का इस्तेमाल करते हुए हम लिख सकते हैं यहाँ पर कि भाई कंप्लीट डिस्क का MOMENT OF INERTIA होता है nine M R square by two, और ये आई वन आपने रख दिया M R square by two plus I two nine M R square by two. इसे बच्चों हल करेंगे तो आई टू बराबर आ जाएगा फोर एम आर स्क्वायर।
ठीक है, और यही हमारा उत्तर है। तो इस तरीके से निकालते हैं बच्चों खंडित वस्तुओं का moment of inertia. वीडियो पसंद आई तो जरूर लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करिएगा और आखिर वो क्या कहते हैं, सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। ठीक है, अभी एससीवी के सॉल्यूशंस मिल रहे होंगे आपको, एससीवी जरूर करिएगा। कंसेप्ट ऑफ physics एक बहुत अच्छी किताब है जिसे, जिसके राइटर जो हैं वो हमारे प्रोफेसर साहब हैं एच सी वर्मा, तो उन्हीं के लिए नाम दे दिया जाता है एच सी वी, उनके सम्मान भी हमारे हृदय में बहुत है। तो इनकी जो ये पुस्तक है इसको जरूर करिएगा, आपके बहुत कंसेप्ट बनाएगी। ठीक, तो अभी पढ़ते हैं, नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं। बाय, जय हिंद।